हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का study IAS N PCS channel पे। तो अभी बहुत कल से काफ़ी सारी मतलब सभी जगह न्यूज़ आपको देखने को मिल रही होंगी कि जो पेपर है वो लीक हो गया है यूजीसी नेट का, है ना। पेपर रद्द किया जाएगा, पेपर दोबारा होगा। तो चलिए आज इसी के ऊपर हम लोगों ने वीडियो बनाया है। कल मैंने इसलिए नहीं बनाया था कि पहले हम चाहते थे कि इसको पहले चेक कर लिया जाए कि एक्चुअली इस पर क्या हो सकता है और क्या अभी तक हुआ है। तो इसलिए आज हम वीडियो लेके आए हैं, क्योंकि मोटो केवल ये नहीं था कि वीडियो बना दिया जाए, वीडियो बनाना ये था कि पर्पस आप लोगों का जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो जाए। तो I think इस वीडियो से शायद कुछ परसेंट आप लोगों को ये समझ आ जाएगा कि क्या हुआ था और क्या हो रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। ये है न्यूज़, देखिए फ्रेंड्स, ये सभी जगह पेपर में न्यूज़ आई है और आप इसे अपडेटेड उसमें भी देख सकते हैं, है ना। यूट्यूब पे भी काफ़ी जगह पे ये सब न्यूज़ जो है अपडेट है, हर जगह यही न्यूज़ जो है वो आ रही है। यूजीसी हिंदी नेट परीक्षा का लीक मामला, ठीक है। क्या हुआ है कि जो आ, मतलब पेपर हुआ था ट्वेंटी सेवन दिसंबर को, ठीक है, वो क्या हुआ है कि लीक हो गया है। उसके मैटर में यहाँ पे पूरी न्यूज़ आपको देखने को मिल जाएगी, आपने पढ़ भी ली होगी न्यूज़, तो न्यूज़ पढ़ाना मेरा मोटो नहीं था, ठीक है। तो अभी क्या है कि जैसे देख सकते हैं आप कि जिंद की ये न्यूज़ है ट्वेंटी सेवन दिसंबर की और पेपर लीक का मामला सामने आया है। ओके, सो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अभी सारी चीज़ें मतलब चल रही हैं प्रोसेस में। आपने नोटिस किया होगा कि अभी तक एनटीए ने इसके ऊपर सबसे बड़ी बात कि कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं दिया है, ठीक है। और रही बात जो कन्नड़ा का पेपर जो मैंने इससे पहले एक बनाया था जो कि रीशेड्यूल हुआ था, लेकिन वो इसलिए था क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारी इश्यूज़ आए थे, प्रॉब्लम्स आ रही थी और बच्चे जो है ठीक से एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे। ऑलमोस्ट सभी बच्चों को प्रॉब्लम आ रही थी, स्किप नहीं हो पा रहा था या नेक्स्ट कर रहे थे तो प्रॉब्लम आ रही थी, क्वेश्चंस नहीं हो रहे थे, मतलब इस तरह की कुछ प्रॉब्लम्स वहाँ फेस हुई थी जिसकी वजह से हुआ था। तो जब यूजीसी नेट ने उसको री रीशेड्यूल किया था, रीशेड्यूल की न्यूज़ दी थी, तो उसमें रीशेड्यूल के अंदर ये दिया हुआ था कि रीशेड्यूल करेंगे, क्यों करा जाएगा वो उसके अंदर बताया गया था, ठीक है। तो ऐसा नहीं था कि रीशेड्यूल था तो वो किसी की वजह से था, नहीं, वो कोई पेपर लीक का मैटर नहीं था। यहाँ पे आप साफ तौर पे देख सकते हैं पेपर लीक है, वहाँ पे जबकि रीशेड्यूल बताया था ड्यू टू, ठीक है, टेक्निकल इशू, ठीक है। क्यों होने वाला था वो? टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से होने वाला था। और पेपर लीक का जो मैटर है फ्रेंड्स, अभी इसके ऊपर इसलिए कुछ नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पर अभी सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, कंटिन्यू प्रोसेस में है। अभी देखा जा रहा है कि क्या हुआ था, एक्चुअली क्या हुआ है, एक्चुअल कंडीशन को देखने के लिए यहाँ पे सारी चीज़ों को अभी होल्ड ऑन रखा गया है, ठीक है, और पूछताछ करी जा रही है। अब देखिए इसमें यहाँ पे हम नहीं कह सकते कि पेपर जो है रिकंडक्ट होगा, सभी का नेट का पेपर रिकंडक्ट नहीं हो सकता because इतने बड़े लेवल पे पेपर कंडक्ट कराया गया है, कितने दिनों से हमारे जो एग्जाम्स हैं वो चल रहे हैं, ऑलरेडी पहले से बहुत पोस्टपोन हो चुके हैं। और अभी जो ये रिपोर्ट निकल के आई है, पहले तो इसकी चेकिंग होगी, एनटीए खुद अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं दे रहा है, तो हम कैसे मान सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी रिकंडक्ट का मैटर होगा या रद्द करा जाएगा। तो कोई पेपर रद्द नहीं होने वाला, पहली बात तो पेपर रद्द नहीं होगा, ये तो मान के चलिए, जब तक नहीं हो सकता जब तक कि ये इन्फॉर्मेशन एनटीए खुद ना दे दे, ठीक है। इतने बड़े लेवल पे जब तक चीज़ें नहीं होती हैं, जब तक कि कोई चीज़ प्रूफ ना हो जाए। अभी केवल यही मैटर सामने आ रहा है कि हिंदी का पेपर जो है वो लीक हुआ है 27 वाला, तो अगर इसी पेपर की ही प्रॉब्लम है, पर्टिकुलर सेंटर है वो सेंटर, तो मे बी क्वाइट पॉसिबल केवल वहीं के लिए ही ये कंडक्ट होगा और जो भी होगा एनटीए का अपना ऑफिशियल नोटिस आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और उस ऑफिशियल नोटिस की ही आगे आप लोगों को वीडियोस में अपडेट बना दूंगी, क्योंकि इतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और मैं ये भी चाहती हूँ कि लोग प्लीज़ वीडियो बनाएं तो केवल ये सोच के ना बनाएं कि वीडियो बनानी है, एक बार ये भी समझ लें कि हो सकता है पेपर लीक हुआ है, अभी उसकी जांच पड़ताल चल रही है, क्या सही है क्या गलत है सब निकल के आएगी इन्फॉर्मेशन। तो थोड़ा सा पेशेंस बनाइए, पेपर रद्द नहीं हो सकते हैं। बाकी आप लोग कमेंट में बताइएगा आपको क्या लगता है, क्योंकि पेपर सभी के, पहली बात तो सभी के पेपर लीक नहीं हुए हैं, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन किसी के पास भी नहीं है, बट ये केवल एक र्यूमर उड़ाया जा रहा है, ठीक है। और पेपर रद्द भी सभी के नहीं होंगे अगर सभी का नहीं आया, और जब अगर ये आ जाता है कि सभी के पेपर हुए हैं तब हम मान सकते हैं, लेकिन एनटीए ने अभी इस मैटर में कुछ बोला नहीं है, जबकि एनटीए को जल्दी ही बोलना चाहिए, क्योंकि ऐसी र्यूमर्स को उड़ाने का मौका नहीं मिलना चाहिए लोगों को, ठीक है। अगर एनटीए इसके ऊपर जल्दी से कोई नोटिस लेके आए तो उसको इसलिए टाइम लग रहा है I think, क्योंकि वो भी ये देखना चाह रहे हैं कि पुलिस की जांच पड़ताल से क्या निकल के आता है। तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिए और प्लीज़ र्यूमर्स ना उड़ाएं कि पेपर रद्द ही हो जाएगा। अगर हिंदी का पेपर लीक हुआ है तो फिर हिंदी वालों को हो सकता है कि फिर से रेडी होना पड़ेगा, और जिस सेंटर का है मे बी हो सकता है कि उसी सेंटर में दोबारा से एग्ज़ाम को शेड्यूल कराया जाए, रीशेड्यूल कराया जाए। उसका नोटिस जल्दी ही आ जाएगा, I hope कल तक आ जाना चाहिए मोस्ट प्रोबेबल, क्योंकि आज भी जांच पड़ताल ही चल रही है, ठीक है। मेरा मानना तो यही है। बाकी आप देख सकते हैं जो पहले जो नोटिस था मैं आपको दिखा देती हूँ। एनटीए ने जब रीशेड्यूलिंग करी करी थी तो उसमें देखिए क्या दिया गया था, मैं दिखाती हूँ आपको। यस गाइस, देख सकते हैं आप, ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ठीक है, जो पब्लिक नोटिस आया था कन्नड़ा यूजीसी नेट दिसंबर 2020 एंड जून 2021 साइकिल शेड्यूल, ठीक है, जो एग्जाम हुआ था। तो इसको देखिए यहाँ पे आप ध्यान से पढ़ेंगे, अगर ड्यू टू दिया गया है, due to technical issue at some centres of UGC NET, ठीक है, तो ड्यू टू यहाँ पे इस तरीके स्पेसिफिकेशन दिया जाएगा, ये पेपर उसकी वजह से नहीं है, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। जो ये कन्नड़ा वाला था इसमें टेक्निकल इश्यूज थे, ये हाईलाइट कर दिया मैंने, अब आपको क्लियर दिख रहा होगा।
ये देखिए टेक्निकल इश्यूज़, तो केवल टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से ये वाला हुआ था। बाकी अभी जो हो, हो रहा है, जो भी अभी आप कल से न्यूज़ देख रहे हैं, पेपर लीक का जो मैटर है, तो उसको आप ऐसे समझ लीजिए कि कल तक आपको इसकी इन्फॉर्मेशंस मिल जाएगी। एनटीए कुछ ना कुछ तो उस पर ज़रूर डालेगा, ठीक है, एनटीए की ऑफिशियल साइट पर। और उम्मीद भी हम यही करते हैं कि एनटीए को स्टेप ले लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारा र्यूमर्स जो है वो बच्चों को पैनिक कर रहा है, ठीक है। तो उससे मच बेटर कि कुछ तो वो नोटिस डाल दे कि हम इसके ऊपर स्टेप लेंगे या जल्दी हम बताएंगे या जो भी, तो एक्स वाई जेड उनकी तरफ से कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगी तो स्टूडेंट को काफ़ी हेल्प हो जाएगी। वैसे भी ऑलमोस्ट काफ़ी समय से ये सारी चीज़ें हम लोग देखते आ रहे हैं, तो I hope जल्दी ही एनटीए कुछ स्टेप लेगी। और तब तक आपको पेन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देख रहे हैं जब भी एनटीए कुछ करेगा तो पब्लिक नोटिस आएगा, किसकी वजह से होगा वो भी नोटिस आएगा, और पर्टिकुलर कौन सा सब्जेक्ट है, हिंदी है या किसी और सब्जेक्ट में भी ऐसा हुआ है, ये सारी चीज़ें चल रही हैं कि केवल हिंदी सब्जेक्ट में पेपर लीक हुआ है या अदर सब्जेक्ट में हुआ है, तो वो सारी चीज़ें पूरी क्लियर कर लेंगे ना फ्रेंड्स, उसके बाद ही आप लोगों को मिलेगा। तो गाइस बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा वेट करिए। अगर इतने टाइम तक हम लोगों ने मेहनत करी है, है ना, पढ़ाई करी है, तो थोड़ा सा पेशेंस और, और हो सकता है कि चीज़ें जल्दी ही हमें मिल जाएँ, सारी नोटिस वगैरह एनटीए की तरफ से आ जाए, ठीक है। तो र्यूमर्स की वजह से बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है, पहली बात। दूसरी बात, अपना वेबसाइट पे आप चेक करते रहिए, वहाँ से आपको बिल्कुल भी फेक न्यूज़ नहीं मिलेगी। जो भी न्यूज़ आएगी वो एनटीए की तरफ से ही अप्रूव होगी, तभी उसे मानिएगा। अभी इसके बारे में आप लोग बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि र्यूमर्स में आ जाएँ और टेंशन लें, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, इसीलिए ये वीडियो बनाया था, पर्पज़ केवल यही था कि राइट इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए, है ना। अभी तक जांच पड़ताल चल रही है तो इसलिए आप कल तक का वेट कर सकते हैं। I hope all you guys doing well, और for the upcoming examination of yours all the best for all that, ठीक है। और अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है, कीप स्माइलिंग, और हमारे नेक्स्ट वीडियो तक अच्छे बने रहिए, ध्यान रखिए, और sharing is caring, please like subscribe channel को जरूर करना, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको अपडेट जो है वो मिलती रहे, जो भी मैं वीडियोस बनाऊँ वो आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। और जल्दी हम लोग NTA NET का पूरा पूरा कोर्स लॉन्च करने वाले हैं, जो पूरा फ्री में होगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, सारे वीडियोस मिल जाएंगे। पेपर वन की तैयारी के लिए तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। Okay guys, till then next video तक बाय बाय।